Hello kids, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम आपकी कक्षा तीसरी की परिवेश अध्ययन की पाठ्यपुस्तक झरोखा के पाठ सोलह कुछ कही कुछ अनकही को पढ़ेंगे और उसमें दिए प्रश्नों के उत्तर भी करेंगे। तो बच्चों, पहले मुझे यह बताइए कि आपके घर से दूर आपके संबंधी या फिर आपके भाई बहन कोई भी जो हो, उनसे आप बात कैसे करते हैं, किस तरीके से करते हैं? वेरी गुड, मोबाइल से बातें करते हैं, कॉल कर लेते हैं उन्हें, है ना? और आजकल तो ऐसा ज़माना है, वीडियो कॉलिंग भी करते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू कर लेते हैं या फिर काफ़ी कुछ है, गूगल ड्यू है, है ना? अगर किसी को देखने का मन करे तो वीडियो कॉल भी अवेलेबल है। चलो, ये तो थी बात आपके रिलेटिव्स की, आपके भाई बहन या फिर कोई संबंधी, मामा, चाचा, ताऊ, ताई, है ना, उनसे बात करने की। अच्छा, मुझे यह बताओ कि जैसे अभी कोविड नाइन्टीन फैला हुआ है तो इसकी खबर आपको मिली कैसे? न्यूज़पेपर से या फिर टीवी में न्यूज़ देखकर, है ना? इन्हीं से मिलती है हमें खबरें। तो ये साधन हमें देश दुनिया की खबरें देते हैं और हमें बाहरी दुनिया के बारे में बताते हैं। तो मुझे यह बताइए, क्या आपने कभी किसी को लिखकर भी संदेश भेजा है? हम फोन पे तो बात कर लेते हैं, है ना, वीडियो कॉलिंग पर बात कर लेते हैं, क्या कभी आपने लिखकर भी किसी को संदेश भेजा है? हम्म, नहीं भेजा है ना। अपने माता-पिता से, अपने दादा-दादी से, अपने बड़ों से पूछना आप कि पहले वो कैसे एक दूसरे से बातें करते थे जो उनसे दूर होते थे। वे आपको बताएंगे कि वे लिखकर एक दूसरे को संदेश भेजा करते थे या एक दूसरे से कांटेक्ट किया करते थे, और उसी माध्यम को हम कहते हैं पत्र। पत्र द्वारा वो एक दूसरे को संदेश भेजा करते थे। ये सभी जैसे TV, radio, computer, mobile, telephone, अखबार, पत्र, फैक्स मशीन, ये सभी हमारे संचार के साधन हैं। और संचार होता क्या है? संचार होता है किसी सूचना या जानकारी को दूसरों तक पहुंचाना। जब मनुष्य अपने हाव भाव, संकेतों और वाणी के माध्यम से आपस में सूचनाओं का आदान प्रदान करता है तो वही संचार कहलाता है। यहाँ पर ये सभी संचार के साधन ही दिखाए हुए हैं इन तस्वीरों में।
और यह देखो बच्चों, यह है फैक्स मशीन। यह एक ऐसा डिवाइस होता है जिसका प्रयोग डॉक्यूमेंट्स को इलेक्ट्रॉनिकली सेंड करने के लिए किया जाता है। इस मशीन का प्रयोग एसटीडी टेलीफोन के साथ जोड़कर किया जाता है। इस मशीन की सहायता से आप किसी व्यक्ति से दूर होने पर उस व्यक्ति को डॉक्यूमेंट सेंड कर सकते हैं या फिर उससे प्राप्त कर सकते हैं। तो इस पाठ में हम यही पढ़ने वाले हैं संचार के साधनों के बारे में। देखो, पहले पढ़ते हैं कुछ यहाँ पर क्या लिखा है, किसकी स्टोरी है यह। रक्षाबंधन का त्योहार नजदीक था। अनुराधा की मम्मी ने राखी भेजने के लिए लिफाफे में राखियां और पत्र डाले। लिफाफा अनुराधा के पापा को दिया और कहा, इसे आज ही डाक से भेज देना। मनोज कहता है, मम्मी आप अभी भी चिट्ठी भेजती हो, अब तो आप मोबाइल फोन से मैसेज या ईमेल कर सकती हो। मम्मी ने कहा, राखी तो नहीं जाएगी ना ईमेल से, क्या जा सकती है राखी? बताओ बताओ, नहीं जा सकती ना, तो उसके लिए तो पत्र का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब देखिए आगे क्या है, कुछ पूछे गए हैं आपसे प्रश्न। ये चित्र आपको देखने हैं संचार के साधनों के और उसके बाद ही इनका उत्तर देना है। दिए गए चित्र में से तुमने जिन चीज़ों को देखा हुआ है उनके नाम लिखो। इनमें से आपने जिन जिन चीज़ों को देखा हुआ हो उनके नाम आपको यहाँ लिखने हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर इनके नाम लिख दिए हैं। कौन कौन से संचार साधन हैं ये? TV, radio, computer, mobile, telephone, अखबार, पत्र और ये है फैक्स मशीन। तो जो जो आपने देखे हो वो यहाँ पर लिख देना। मैंने कुछ लिख दिए हैं यहाँ पर अपनी तरफ से जो मैंने देखे हैं। TV, radio, telephone, mobile, computer, अखबार, पत्र। अगला है, तुम्हारे घर में इनमें से कौन सी चीज़ें हैं? कौन कौन सी चीज़ें हैं? जो जो आपके घर में हो वो आपको लिखनी है। मैंने जो मेरे घर में अवेलेबल है वो लिखी है। टीवी, मोबाइल, कंप्यूटर, अखबार, पत्र, टेलीफोन। आपको अपने घर वाली चीज़ें लिखनी है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है, तुमने इनमें से किन साधनों का प्रयोग किया है? जो जो आपने साधन प्रयोग किए हो इनमें से वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। अगला है, चित्र में दिए साधनों के अलावा तुमने बातचीत करने का और कौन सा साधन देखा है लिखो। ये वाला क्वेश्चन आपको अपने आप से करना है कि जो जो आपने साधन देखे हों इनके अलावा, इन चित्र में जो दिए हुए उनके अलावा वो आपको यहाँ पर लिखना है। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। अब और काम आ गया आपके लिए, देखेंगे और प्रोजेक्ट है आपके लिए कि घर के बड़ों से पता करना है आपको कि वे अपने समय में दूर रहने वाले लोगों को संदेश भेजने या प्राप्त करने के लिए क्या तरीके अपनाते थे। ये तो मैंने भी कहा था ना, अपने घर के बड़ों से पूछना है, आपकी बुक में भी लिखा हुआ है, आपको ये पता करना है।
और वो यहाँ पर लिख देना है। अगला है, उनके समय के तरीकों और आजकल के तरीकों में क्या बदलाव आए हैं। ये काम आपको खुद सोचना है, उनसे पहले पता करना है कि जो मैंने बताया है पत्र पत्र के अलावा वो और किन तरीकों का उपयोग करते थे। ठीक है बच्चों, फिर उसमें आपको क्या डिफरेंस नज़र आता है, क्या अंतर नज़र आता है, वो आपको सोचना है और अपनी कॉपी में लिखना है कि क्या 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 आपको उनमें बदलाव नज़र आए हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, आगे का नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। बाय बच्चों।